तो मैंने एक बात गौर की है कि बहुत लोगों को Mikhail Tal की गेम बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो मैंने पिछली वीडियो में आलेखाइन की गेम पोस्ट की थी, वो भी बहुत ही अटैकिंग गेम थी, तो वो भी आप देख सकते हो जाकर। और इस गेम में Mikhail Tal ब्लैक पीसीस के साथ है और White pieces के साथ Troeger Paul. तो ये गेम 1960 में Hamburg Germany में खेली गई थी। तो वाइट ने शुरुआत की थी डी फोर से और Mikhail Tal ने रिप्लाई दिया एफ फाइव करके, Dutch defence, D four, Dutch defence, Staunton gambit. तो वाइट ने अपने पॉन को सेक्रीफाइस कर दिया। तो Mikhail Tal ने इस पॉन को एक्सेप्ट किया। F takes E four, Staunton gambit accepted, knight C three, knight F six, pawn पर सपोर्ट बनाया, बिशप जी फाइव और प्रेशर नाइट पर है। तो वाइट इस नाइट को एक्सचेंज करवा कर इस पॉन को ले सकता है। Knight C six, D five और नाइट पर प्रेशर बनाया। Knight E five, queen D four और वापस नाइट पर प्रेशर है। नाइट एफ सेवन, बिशप पर प्रेशर बनाया। तो वाइट ने अपने बिशप को एक्सचेंज करवाया। Bishop takes knight, E takes bishop, knight takes E five, bishop E seven और वाइट ने क्वीन साइड कैसल किया। तो Mikhail Tal ने भी किंग साइड कैसल किया। जी फोर, तो वाइट अपने पॉन को आगे पुश करके किंग साइड पर ही प्रेशर बनाएगा और अपने रुक की फाइल को ओपन करने की कोशिश जरूर करेगा। डी सिक्स और प्रेशर जी फोर पर है। एच थ्री और पॉन पर सपोर्ट बनाया। सी फाइव, वाइट इस पॉन को हैंड पास से ले सकता है। तो वाइट ने इस पॉन को कैप्चर किया हैंड पास से। बी टेक्स सी सिक्स, तो ताल आगे जाकर इस नाइट पर प्रेशर बना सकते हैं। तो वाइट ने पहले ही अपने नाइट को जी थ्री पर मूव किया, क्वीन ए फाइव और Mikhail Tal ने वाइट के ए टू पॉन पर प्रेशर बनाया, लेकिन वाइट ने पहले इस पॉन पर सपोर्ट नहीं बनाया और पहले क्वीन ई फोर करके Mikhail Tal के बिशप पर प्रेशर बनाया और बिशप के पास एक ही मूव है जाने के लिए, या फिर ताल अपने रुक से सपोर्ट बनाते हैं बिशप पर, लेकिन फिर वाइट इस सी सिक्स पॉन को कैप्चर कर सकता है अपनी क्वीन से और प्रेशर दोनों रुक पर रहता।
और ख़ास इस रुक पर, क्योंकि यहाँ पर चेकमेट की थ्रेट होगी, क्योंकि क्वीन ई फोर पर आने के बाद सी सिक्स पर भी प्रेशर है और साथ में बिशप पर भी प्रेशर है। तो ताल ने पहले अपने नाइट को ई फाइव पर मूव करके इस क्वीन के अटैक को काट दिया और साथ में इस पॉन पर भी सपोर्ट बनाया। तो वाइट ने एफ फोर मूव करके नाइट पर प्रेशर बनाया। अभी Mikhail Tal अपने नाइट को मूव करते हैं जी सिक्स पर, तो फिर वाइट अपने नाइट को एफ फाइव पर लाकर प्रेशर बना सकता है इस बिशप पर। और ताल अपने बिशप से इस नाइट को लेने जाते हैं तो वाइट को अपनी ये जी फाइल ओपन करने का मौका मिलेगा। तो ताल ने पहले अपने नाइट को नहीं बचाया और पहले डी फाइव मूव करके क्वीन पर प्रेशर बनाया। क्वीन ई वन और वाइट ने क्वीन एक्सचेंज की ऑफर दी। क्वीन टेक्स ए टू और threat queen A one check देकर किंग पर प्रेशर बनाने की है, लेकिन ताल का नाइट जा रहा है। तो वाइट ने पहले इस नाइट को एक्सेप्ट किया। F takes knight, queen A one check और किंग के पास सिर्फ एक ही मूव है, king D two, bishop B four check. अभी वाइट अपने किंग को मूव करने जाता है तो वाइट की क्वीन जा रही है स्क्यूअर के साथ और वाइट यहाँ से अपने पॉन को मूव करता है आगे, तो फिर queen takes B two check और वाइट अपने किंग को ई थ्री पर लाता है, तो बिशप सी फाइव चेक और किंग अभी पीछे नहीं आ पाएगा और वाइट अपने किंग को डी थ्री पर भी नहीं ला पाएगा क्योंकि बिशप ए सिक्स और फिर किंग यहाँ पर फंस जाता। किंग के पास कोई मूव है ही नहीं जाने के लिए, तो फिर पॉन को ही पुश करना पड़ता आगे और फिर बिशप टेक्स सी फोर और चेकमेट। और वाइट अपने किंग को एफ थ्री पर लाता है, तो फिर तो फिर F takes E five check और किंग के पास तो कोई मूव बचता ही नहीं। और वाइट अपने किंग को यहाँ से डी थ्री पर लाता है तो इस पॉन को कैप्चर किया जा सकता है बिशप से। और आपको लग रहा होगा कि ये बिशप मुफ्त में वाइट ले सकता है, लेकिन नहीं। फिर बिशप ए सिक्स चेक आ रहा है और फिर किंग को दूर ले जाना पड़ेगा क्वीन से, और वाइट अपने किंग को डी फोर पर लाता है, तो फिर F takes E five check और फिर किंग को दूर ले जाना ही पड़ेगा, आप देख सकते होंगे। और यहाँ से किंग ई थ्री पर आता है तो क्वीन को तो लिया जा सकता है, लेकिन साथ में क्वीन एफ टू से चेकमेट आ रहा है।
और वाइट इस पॉन को लेता है तो क्वीन पर से सपोर्ट हट जाएगा और फिर वाइट की क्वीन चली जाती। तो अभी ताल की क्वीन पर भी प्रेशर है, तो वाइट ने पहले अपने किंग को मूव किया, किंग ई टू, और अभी ताल वाइट की क्वीन को कैप्चर करते हैं तो वाइट भी ताल की क्वीन को ले सकता है। और फिर बिशप टेक्स नाइट, और फिर आप देख सकते हैं कि वाइट के किंग साइड के माइनर पीसीस डेवलप होने बाकी है और ताल के पास बिशप पेयर्स है और वाइट का किंग सेंटर में है। लेकिन किंग को मूव करने के बाद ताल ने पहले वाइट की क्वीन को कैप्चर नहीं किया और पहले queen takes B two move किया और प्रेशर वापस क्वीन पर आ चुका है और साथ में ये पॉन भी पिन है। तो वाइट की क्वीन के पास एक ही मूव है जाने के लिए। और फिर queen takes C two check और किंग के पास तो दो ऑप्शन है जाने के लिए। और वाइट अपने किंग को ई थ्री पर लाता है तो फिर यहाँ से बिशप सी फाइव चेक आ रहा है और स्क्यूअर के साथ वाइट की क्वीन जा रही है। और वाइट अपने रुक को भी लाता है बीच में, तो भी यहाँ से बिशप टेक्स रुक चेक और फिर किंग बिशप को कैप्चर करता है तो भी क्वीन पर कोई सपोर्ट नहीं है, तो वाइट की क्वीन चली ही जाती। और वाइट अपने किंग को एफ थ्री पर लाता है तो फिर रुक पर तो कोई सपोर्ट नहीं है, लेकिन यहाँ से पहले एफ टेक्स ई फाइव और डिस्कवर चेक रुक से आ रहा है और क्वीन को बचाने के लिए नाइट को लाना पड़ता बीच में, लेकिन फिर क्वीन टेक्स रुक चेक दिया जा सकता है। तो वाइट ने पहले अपनी क्वीन को नहीं मूव किया और पहले अपने रुक को डी टू पर मूव किया और क्वीन पर जो अटैक था वो काट दिया। तो ताल ने queen takes E five check दिया तो किंग क्वीन से दूर जाता है तो वाइट की क्वीन जा रही है, तो किंग दूर नहीं जा पाएगा। तो फिर किंग के पास दो ही मूव है जाने के लिए। तो वाइट अपने किंग को एफ टू पर लाता है तो फिर बिशप सी फाइव चेक और फिर वाइट को अपने किंग को अपनी क्वीन से दूर ले जाना ही पड़ेगा। और किंग मूव होने के बाद वाइट की क्वीन जा रही है और वाइट अपने रुक को लाता है बीच में, तो बिशप टेक्स रुक चेक और फिर भी किंग को मूव करने के बाद वाइट की क्वीन चली जाती और वाइट अपनी क्वीन को बीच में नहीं ला पाता, क्योंकि क्वीन टेक्स क्वीन चेक के बाद किंग के पास एक ही मूव है और फिर क्वीन एफ टू और चेकमेट। तो एफ टू पर लाते हैं तो भी यहाँ पर प्रेशर बढ़ रहा है और वाइट की गेम बिगड़ जाती। तो वाइट ने अपने किंग को डी वन पर मूव किया और अभी वीडियो पॉज करके सोचिए कि Mikhail Tal ने क्या मूव किया होगा, जिसके बाद वाइट ने रिजाइन ही कर दिया।
ताल ने इस गेम में व्हाइट को खेलने का मौका ही नहीं दिया, सिर्फ ताल ही खेलते जा रहे हैं और उसके मुताबिक व्हाइट को खेलना पड़ रहा है। क्वीन ए वन चेक और इस मूव के बाद व्हाइट ने रिजाइन ही कर दिया क्योंकि व्हाइट के किंग के पास सिर्फ एक ही मूव है, किंग ई टू। और किंग ई टू के बाद रुक ई एट चेक और फिर किंग को मूव करते हैं आगे तो व्हाइट की क्वीन जा रही है क्योंकि क्वीन पर कोई सपोर्ट नहीं है और व्हाइट के पास बीच में लाने के लिए सिर्फ एक नाइट है। तो रुक टेक्स नाइट चेक और फिर किंग को मूव करना ही पड़ता और किंग मूव होने के बाद क्वीन टेक्स क्वीन चेक और किंग के पास जाने के लिए सिर्फ दो ही ऑप्शन है। और किंग मूव होने के बाद ये, ये रुक भी जा रहा है और साथ में चेकमेट आ रहा है। रुक ई थ्री चेक और किंग जी टू पर आता है तो क्वीन जी थ्री और चेकमेट और किंग एफ फोर पर आता है तो queen G three, bishop D six या फिर जी फाइव करके चेकमेट दे सकते हैं। तो क्वीन ए वन चेक के बाद वाइट ने यहाँ से रिजाइन ही कर दिया। और ऐसी ही गेम्स देखते रहने के लिए चैनल पर बने रहिए।